जिन motherboards का सबको इंतजार था वो आ चुके हैं for the new and awesome Coffee Lake CPUs। अब आपको महंगे Z370 chipset वाले motherboard खरीदने की कोई जरूरत नहीं है अपने i3 8100 और i5 8400 के लिए। तालियों के साथ स्वागत कीजिए H310, B360, H370 chipset motherboards का। अब जाके पॉसिबल हो पाया है budget friendly new Intel based builds। और आज मेरे पास है feature rich, high quality and beautiful Asus Republic of Gamers Strix B360 F gaming motherboard। कितना लंबा नाम है। आइए आज बात करते हैं बजट motherboards की। हाय इंडियन गेमर्स, मैं हूं IG और आप देख रहे हैं indian gamer चैनल, जहां हम बात करते हैं पीसीज और गेम्स की। तो अगर आपका भी इंटरेस्ट है गेम्स और गेमिंग पीसीज में तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अरे मैं वो कहना भूल गया, चलिए शुरू करते हैं। आप में से कई लोग सोच रहे होंगे क्या मतलब है इन सब नंबरों का और ये अल्फाबेट्स का क्या होता है, ये H310, B360 ये सब क्या है, और IG तुम इतना जोश में क्यों आ रहे हो, बजट motherboards आ गए तो उन लोगों को थोड़ा सा आइडिया देते हुए चलें। motherboards तो आप सब लोग जानते हो एक तरह से यूनिफाइंग फैक्टर की तरह काम करता है आपके पीसी कंपोनेंट्स के लिए। जैसे आपके रैम है, सीपीयू है, जीपीयू है, हार्ड डिस्क है। अगर इन्हें एक दूसरे से बात करनी है तो इन्हें एक प्लेटफॉर्म चाहिए जो होता है आपका motherboard. आपकी RAM, CPU, GPU, hard disk सस्ते motherboard जैसे H310 पर भी बात कर सकते हैं और वही बातचीत महंगे motherboard पे भी हो सकती है जैसे Z370 chipset वाले motherboards. तो फिर क्या अंतर है महंगे सस्ते का? सबको सस्ते ही खरीदने चाहिए। फिर आप सस्ते से महंगा motherboard खरीदते हो सिर्फ और सिर्फ एक रीजन की वजह से, वो है फीचर्स। जैसे एक कॉमन अंतर जो सब जानते हैं आज लॉन्च होने वाले H310 और अक्टूबर 2017 में लॉन्च हो चुके Z370 में, वो है ओवरक्लॉकिंग पॉसिबल सिर्फ Z370 पे है, H310 पे नहीं होगी। अब H310 से लेकर Z370 के बीच में कई और चिपसेट वाले motherboards भी आते हैं और उनमें से सबसे ज्यादा दो और कॉमन हैं जिनके नाम है B360 और H370। B360 की बात करने से पहले मैं एक चीज क्लियर कर दूं, H370 इन सब में सबसे ज्यादा अनकॉमन है, उसकी तरफ बहुत ही कम लोग देखते हैं। और वहीं दूसरी तरफ अगर आप देख रहे हो ऐसा motherboard जो बिल्कुल बेयर बोन्स ना हो, बिल्कुल बेसिक, जैसे H110 हुआ करता था पुराना वाला और नया वाला अब H310 होगा। ये सिर्फ एक काम कर रहा है, यूनिफाइंग फैक्टर की तरीके से काम कर रहा है, इसमें कोई खास फीचर नहीं होते हैं H310 में। और अगर आपकी भी यही शिकायत है तो आपके लिए B360 chipset वाले motherboards. अब पुरानी जनरेशन जो थी चिपसेट्स की, उनके नाम हुआ करते थे B250, तो लॉजिकली नए चिपसेट्स का नाम होना चाहिए B350। लेकिन वो आप जानते ही हो, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि AMD Intel के नाटक में AMD ने अपने पत्ते खेल दिए और B350 नाम अपने motherboards के लिए ले लिया। मजबूरी में इंटेल को 300 सीरीज के B350 का नाम चेंज करके B360 रखना पड़ा। एक और बहुत बड़ा अंतर नए लॉन्च हुए बजट motherboards में और अक्टूबर 2017 में ही लॉन्च हो चुके Z370 motherboards में ये है कि नॉर्मली H310, B360 और H370 सस्ते होते हैं Z370 motherboard से, इसीलिए इन्हें बजट motherboards कहा जाता है, स्पेशली H310 और B360 को। और साथ में जब आप प्योर परफॉर्मेंस से ज्यादा परफॉर्मेंस पर रुपी को इंपॉर्टेंस देते हो तो आपको नॉन ओवरक्लॉकेबल CPU choose करना है। अब वो नॉन ओवरक्लॉकेबल CPU है तो आप महंगे चिपसेट जैसे कि Z370 है जो ओवरक्लॉक कर सकता है CPUs को, वो क्यों लोगे आप? अब आपको उसकी जरूरत नहीं है। लेकिन अक्टूबर से लेकर अब तक अगर आपको ये प्यारे वाले बजट फ्रेंडली CPU खरीदने थे जिनके नाम है i3 8100 या फिर i5 8400, जिनमें आपको फ्री स्टॉक कूलर भी मिलता है, इसलिए और ज्यादा बजट फ्रेंडली हो जाते हैं ये, तो इनके लिए आपको फिर भी Z370 chipset वाले महंगे motherboards खरीदने पड़ रहे थे जिनकी कोई जरूरत नहीं थी, लेकिन मजबूरी थी। लेकिन अब नहीं, मजबूरी खत्म होती है। अब आप i3 8100 4 core 4 thread वाला प्रोसेसर खरीद सकते हो और उसको लगा सकते हो H310 वाले motherboards के साथ। अब आप i5 8400 खरीद सकते हो, 6 कोर 6 थ्रेड वाला प्रोसेसर, उसे पेयर कर सकते हो B360 motherboards के साथ। अब आप i7 8700 खरीद सकते हो, 6 कोर 12 थ्रेड वाला प्रोसेसर, और उसे लगा सकते हो H310 जैसे सस्ते सस्ते motherboards के साथ। लेकिन ऐसा क्यों करोगे आप? 8700 i7 क्यों लगाओगे इतने सस्ते motherboards के साथ? लेकिन कर सकते हो। ये बात मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि इन सारे motherboards के अंदर फीचर्स का डिफरेंस है, आपके कंपोनेंट्स की परफॉर्मेंस नहीं बढ़ा देंगे ये। जैसे आपकी हार्ड डिस्क है वो B360 पे जितना काम करेगी उतना ही काम वो Z370 वाले चिपसेट पे भी करेगी। आपका ग्राफिक कार्ड है वो जितने फ्रेम रेट B360 वाले motherboard पे निकालेगा उतना ही फ्रेम रेट वो Z370 chipset वाले motherboards पे निकालेगा। आप सिर्फ पैसे देते हो एक्स्ट्रा फीचर्स के। अब B360 के बारे में आपको बताऊं मैं, वैसे तो ये बिजनेस क्लास वालों के लिए चिपसेट निकाला गया था, लेकिन इसके फीचर्स एक गैप को फिल करते हैं जो कि बनता है H310 और H370 के बीच में। जैसा कि मैं आपको पहले भी बता रहा था कि बिल्कुल ही आपको बेयर बोन्स motherboard नहीं चाहिए, बिल्कुल ही बेसिक motherboard नहीं चाहिए H310 जैसा, आपको चाहिए थोड़ी बहुत और एक्स्ट्रा चीजें, वो आपको थोड़ा सा प्राइस बढ़ा के B360 में मिलती हैं। H370 तक आपको जाने की जरूरत नहीं है, वो आपको कई चीजें B360 में मिल जाती हैं। इसीलिए मैं कह रहा था H370 को बहुत ही कम लोग प्रेफर करते हैं, तो गेमर्स की भी शिकायत पूरी हो गई, इसीलिए वो B360 को चूज कर लेते हैं। उन्हें थोड़े से अगर एक्स्ट्रा फीचर्स चाहिए होते हैं बजट में रहते हुए। अब जैसे आज का motherboard है, आप देख रहे हो Asus Republic of Gamer Strix B360F gaming motherboard बहुत फीचर्स लेके आता अपने ऊपर जो H310 में मिलना पॉसिबल नहीं है। और सीधी सी बात है, ये तो एक मैन्युफैक्चरर होता है, जैसे Asus है वो उस पर डिपेंड करता है कि वो क्या क्या फीचर्स देगा इस motherboard में, लेकिन चिपसेट के अपने फीचर्स भी होते हैं। जैसे एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको, चिपसेट का एक कॉमन एग्जांपल मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं। जैसे आप जानते हो Z chipset वाले motherboards, उन्हीं पे ओवरक्लॉकिंग पॉसिबल है, बाकी बजट motherboards पे आप ओवरक्लॉकिंग नहीं कर सकते। B360 है जो दो AMD के ग्राफिक कार्ड्स अलाउ कर देगा अपने ऊपर लगाने को। H310 में थोड़ी ना आप कर पाओगे दो ग्राफिक कार्ड, जरूरत भी नहीं होती है। मैं आपसे पहले भी कह चुका हूं, क्रॉस फायर और SLI दोनों ही बेकार चीजें हैं। क्रॉस फायर टेक्नोलॉजी आप दो AMD के ग्राफिक कार्ड एक साथ लगा सकते हो, और Nvidia की टेक्नोलॉजी है SLI जिसमें दो ग्राफिक कार्ड आप एक साथ लगा सकते हो, बिल्कुल जरूरत नहीं होती है। लेकिन पॉसिबल B360 पे है, H310 पे पॉसिबल नहीं है। और मायने रखिएगा, ये बात मैं आपको बताना चाह रहा हूं, B360 पे AMD के दो ग्राफिक कार्ड लग जाएंगे, Nvidia के नहीं लगेंगे। Nvidia के दो ग्राफिक कार्ड लगाने हैं तो आपको Z chipset ही खरीदना पड़ेगा। टोटल साटा पोर्ट्स आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं B360 पे। जैसे B360 है, इस पे 6 साटा पोर्ट हैं, H310 है उस पे 4 साटा पोर्ट्स मिलते हैं। वैसे अगर आप भी कुछ सोच रहे हो कि इतना साटा पोर्ट्स की जरूरत क्या है, साटा पोर्ट्स की जरूरत आपकी DVD drive आपको कनेक्ट करनी है उसके लिए होती है, हार्ड डिस्क कनेक्ट करनी है वो साटा पोर्ट से जुड़ेगी, SSD करनी है वो साटा पोर्ट से जुड़ेगी। और अगर आपने अपने कंप्यूटर में DVD drive लगा रखी है, दो हार्ड डिस्क लगा रखी है और एक SSD लगा रखी है, तो आपके 4 पोर्ट्स भर गए H310 chipset वाले motherboard में। लेकिन नॉर्मली आदमी को इतना नहीं चाहिए होता है। जैसे अगर आप नॉर्मल बंदे भी हो तो एक SSD, एक हार्ड डिस्क और एक DVD drive लगा ली मैक्सिमम, तो आपके लिए एक बार को H310 बहुत है। लेकिन अगर आप कह रहे हो कि नहीं IG मैं थोड़ा हाई फाई भी काम करूंगा, मैं हो सकता है भविष्य में एक्स्ट्रा हार्ड ड्राइव लगाऊं क्योंकि ज्यादा महंगी होती नहीं है, आपको स्पेस बढ़ानी है अपने कंप्यूटर की, कुछ नहीं करना, हार्ड डिस्क खरीदनी है 3-3.5 हजार रुपए की और उसे लगा देना है, तो आपको सिर्फ स्पेस बढ़ानी होती है। लेकिन आपके चिपसेट में दम होनी चाहिए कि वो इतने साटा पोर्ट अपने साथ लेके आ रहा है जो एक्स्ट्रा हार्ड डिस्क आप लगा रहे हो। कई लोगों को सिर्फ स्पेस नहीं बढ़ानी होती है, कई जानबूझ के लोग ज्यादा हार्ड डिस्क इसलिए खरीदते हैं क्योंकि उन्हें रेड 0, रेड 1 या रेड 5 में हार्ड डिस्क चलानी है, उन्हें तो चाहिए ही चाहिए ज्यादा साटा पोर्ट्स, इसलिए भी B360 chipset वाले motherboards लोग लेते हैं। इसी तरह से कई और फायदे और नुकसान होते हैं जो बहुत ही बेसिक H310 chipset वाला motherboard आप लोगे तो नहीं मिलती हैं और B360 में आपको मिल जाती हैं। अल्टीमेट मजे चाहिए तो Z370 है ही। ऑल्दो मैं फिर आपको एक बार रिपीट कर दूं, ये जो मैं कुछ बातें बता रहा हूं ये चिपसेट के फीचर्स हैं। दूसरा, मैन्युफैक्चरर क्या देता है आपको motherboard पे, चाहे चिपसेट कोई भी हो, वो मैन्युफैक्चरर के हाथ में होता है। दूसरा, क्वालिटी कैसी होगी motherboard में वो भी मैन्युफैक्चरर पे डिपेंड करता है। जैसे Asus है, one of the best companies which makes motherboards. आप जानते हो कि क्वालिटी motherboards आते हैं Asus के, वर्ल्ड क्लास कंपनी है और motherboards में तो बहुत अच्छा नाम है। ये भी कंपनी टू कंपनी डिपेंड करता है motherboards में किसकी क्वालिटी अच्छी होगी। ये तो आपको पता ही है कि मैं इन सब चिपसेट्स के बारे में बात कर रहा हूं। ये H310, B360, H370, Z370, आपको ये अच्छी तरह से पता है ये सिर्फ coffee lake वाले CPUs चलाएंगे, जैसे हो गए i3 8100, i5 8400, i5 8600K, i7 8700K, इन सब CPUs को चलाएंगे। पुराने वाले कोई CPUs नहीं चलाएंगे ये कि अगर आप सोचो कि पुराना i5 7500 में इस पे चला लूं, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। ये बिल्कुल अलग है। ना नए CPUs पुराने motherboards पे लग पाएंगे, ना पुराने CPUs नए motherboards पे लग पाएंगे। ये बिल्कुल डिफरेंट चीज है। और अगर आप में से किसी को ना पता हो कि मैं coffee lake CPUs क्या होते हैं, अगर आपको ये भी ना पता हो तो बस मैं इतना बताता हुआ चल रहा हूं कि coffee lake second 14 nanometre का रिफाइनमेंट है after Skylake and Kaby Lake, तो इसलिए ये सुपर मैच्योर आर्किटेक्चर है, सुपर मैच्योर, नया आर्किटेक्चर नहीं है, ये रिफाइनमेंट है। और दूसरा इसी के साथ साथ ये आपको बताता चलूं कि 300 सीरीज जो है चिपसेट्स की, वो भी अक्टूबर 2017 से लॉन्च हो चुकी है। Z370 motherboards launch हो चुके थे। तो जो ये प्लेटफॉर्म भी है 300 सीरीज का, ये भी बहुत स्टेबल है right from the very beginning. अब आप आज 2018 की अप्रैल में ऐसा i5 8400 खरीद सकते हो जो पिछले i7 7700K की बराबरी करता है गेमिंग में। I mean come on, 6 महीने पहले i7 7700K king हुआ करता था, ये मैं और आप सब लोग जानते हैं, और वही परफॉर्मेंस आज आपको लॉक्ड i5 8400 में मिल रही है। आज के i3 8100 की तरफ आप इस नजर से देखो कि 6 महीने पुराना ये i5 है, जो 4 कोर 4 थ्रेड पहले आपको i5 में मिला करती थी 15-16 हजार रुपए में, वही आपको आज 10,000 रुपए के अंदर मिल रहा है। अगर आपको याद हो पुराने डिस्कशंस कुछ, तो आपको याद था स्लाइड्स तो कह रही थी कि फर्स्ट हाफ में आएंगे ये बजट चिपसेट्स, और अफवाहें उड़ रही थी कि फर्स्ट क्वार्टर में आ सकते हैं। खैर अफवाहों पे तो मैं ध्यान ही नहीं देता हूं ज्यादा, और सच भी वही हुआ। लेकिन शुक्र मनाओ आप कि फर्स्ट क्वार्टर में तो नहीं आए, जो कि मुझे पक्का पता था नहीं आएंगे, लेकिन जस्ट आफ्टर फर्स्ट क्वार्टर, मतलब अप्रैल में अभी हम बात कर रहे हैं और अभी मार्च में बीता है पहला क्वार्टर, और आपको ये बजट चिपसेट्स मिल गए, तो बहुत ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ा आपको इनके लिए। इसीलिए मैं कह रहा हूं तब भी टाइम पे आ गए हैं बजट चिपसेट्स। और अब कुछ ही दिनों में जहां तक मुझे लगता है पेंटियम्स भी लॉन्च हो जाएंगे, और फिर आप उन coffee lake वाले पेंटियम्स को H310 के साथ पेयर अप कर सकते हो, जैसा कि हमने अपने पुराने वाले पीसी में किया था। अगर आपको प्राइसेस चेक करने हैं जो ये नए बजट motherboards आए हैं coffee lake CPUs के लिए, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक्स दे रखे हैं, उन्हें चेक कर लो कि कौन कौन सी कंपनियां कितने कितने रुपए में ये motherboards दे रही हैं। और मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा कि ये जो Asus का motherboard मेरे पास है, क्या आप इसका फुल डिटेल्ड रिव्यू देखना चाहेंगे? बहुत सारे फीचर्स हैं जिनके बारे में मैं आपको बता सकता हूं जो इस motherboards के हैं। क्या आप इंटरेस्टेड हैं? क्या आप जानना चाहेंगे कि क्यों इन्हें H310 motherboards के ऊपर कंसिडर करना चाहिए, और वो उन उन H310 motherboards के बारे में बात कर रहा हूं मैं जो अपने आप में बहुत सेटिस्फैक्ट्री होते हैं और कई लोगों की जरूरत पूरी कर देते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो Asus Republic of Gamer Strix B360F gaming motherboard के रिव्यू के लिए तो कमेंट्स में बताइए। बाकी तो आप जानते ही हो, वीडियो अच्छा लगने पे क्या करते हैं, उस पे लाइक चिपकाते हैं, और जो नए व्यूअर होते हैं उन्हें हम ये बताते हैं कि चैनल का नाम है indian gamer और आप भी indian gamer हो और आपको पीसी बिल्डिंग से प्यार है, गेम से प्यार है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ ऐसी गप्पे मारी जाती हैं। और हम इस चैनल पे ये भी बताते हैं कि YouTube पे भरोसा ना करें और बेल आइकन को दबाएं, वरना YouTube घंटा भी आप पे नोटिफिकेशन नहीं पहुंचाएगा। <laughs> तो मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को आईजी की तरफ से टाटा।